Hi guys, और कैसे हो आप सब लोग। और iPhone 12 सीरीज़ को लॉन्च हुए ना तकरीबन से तकरीबन सेवन मंथ्स हो चुके हैं। एंड अब बात आती है कि जिन लोगों ने पैसे अपने बचा के रखे हैं या फिर बात करें उन लोगों के जो पैसे हैं वो सेव हो चुके हैं एंड वो चाहते हैं कि भैया अब हम एक नया iPhone बाय करना चाहते हैं, बट क्या हमें iPhone 12 सीरीज़ इस वक्त पे बाय करनी चाहिए? क्योंकि हमारे पास तो जो है पैसे हमारे पास जैसे तैसे अरेंज हो चुके हैं, बट हमें iPhone 12 सीरीज़ इस वक्त पे बाय करनी चाहिए या फिर हमें कुछ महीने वेट करके iPhone 13 सीरीज़ को बाय करना चाहिए। क्योंकि आज की इस वीडियो में मैं आप सब लोगों को ना अच्छे से एक्सप्लेन करूंगा कि भैया आपको iPhone 13 सीरीज लेनी चाहिए या फिर आपको iPhone 12 सीरीज लेनी चाहिए, iPhone 12 सीरीज कब लेनी चाहिए एंड क्यों लेनी चाहिए, उन सारी चीज़ों को अच्छे से इस वीडियो में मैं आप सब लोगों को एक्सप्लेन करूंगा। और गाइज अगर आप चैनल पे नए हो ना तो मेक श्योर टू चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ना एंड बेल के ऑप्शन को जरूर दबाइए ताकि आपको हमारी हर लेटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले मिलता रहे। सो बिना कोई देरी के इस वीडियो को हम शुरू कर लेते हैं। सबसे पहले मैं आप सभी लोगों को बताता हूं कि iPhone 12 सीरीज आप सभी लोगों को क्यों बाय करनी नहीं चाहिए। सो iPhone 12 सीरीज मैं आप सब लोगों को अच्छे से एक्सप्लेन करता हूं क्योंकि iPhone 12 सीरीज को लॉन्च हुए सेवन मंथ्स हो चुके हैं एंड वहीं आप सब लोग तीन चार महीने और वेट करके आप सब लोगों को एक बेटर एंड अपग्रेडेड iPhone देखने को मिलेंगे। अब वहां पर ही आप सब लोग सत्तर अस्सी हज़ार पे iPhone 12 या फिर iPhone 12 mini पे खर्च लो, उससे बढ़िया आप सब लोग iPhone 13 mini या फिर iPhone 13 पे खर्चो, क्योंकि एक तो आपको जो डिज़ाइन है ना वो आपको डिफरेंट देखने को मिलेगा, सेम डिज़ाइन नहीं देखने को मिलेगा जैसा आपको iPhone 11 जैसा देखने को मिलता है। जो कोई ज़्यादा टेकी बंदा नहीं, जिसको थोड़ा बहुत पता होगा भैया हाँ ये फ़ोन है, वो ये चीज़ को पता ही नहीं लगा सकता कि भैया iPhone 12 कौन सा है एंड iPhone 11 कौन सा है। उसको तब पता चलेगा जब वो कॉर्नर को देखेगा। मैं वही बात कर रहा हूँ अगेन कि वो इतना टेकी बंदा नहीं होगा अगर भाई तेरे पास iPhone 11 है, वो चीज़ भैया कई बार मतलब लगती है कि यार मैंने सत्तर अस्सी हज़ार रुपये खर्च के मैंने वही फ़ोन लिया, फिर भी वही मतलब कि कोई टॉर ही नहीं रही। जैसे कि अगर हम बात करें तो क्योंकि पता है बहुत सारे लोग कई बार शॉप करके भी लेते हैं, फीचर्स करके भी लेते हैं, वो हम सभी लोगों को पता है हमने कैसे लेना है क्यों लेना है वो iPhone. एंड वही हम बात करें iPhone 12 प्रो मैक्स के एंड iPhone 12 प्रो की, मैं आप सब लोगों को बता दूं कि अभी इन दोनों को लेना बिल्कुल भी वर्थ it नहीं रहने वाला, क्योंकि वहीं आप सभी लोग एक लाख बीस हज़ार एक लाख तीस हज़ार खर्च हो गए iPhone के ऊपर, उससे बढ़िया आप सभी लोग again iPhone 13 pro and 13 pro max के ऊपर खर्चो वही पैसे, क्योंकि iPhone 13 प्रो मैक्स के अंदर जो आपको कैमरा सेंसर मिलने वाला है भैया वो आपको और भी ज़्यादा बड़ा देखने को मिलेगा, डिस्प्ले क्वालिटी आपको और ज़्यादा बढ़िया देखने को मिलेगी, उसी के साथ आप सभी लोगों को जो चिप होगी वो और एडवांस देखने को मिलेगी एंड उसी के साथ आप सभी लोगों को जो नॉच होगा ना वो आपको छोटा देखने को मिलेगा। सो भैया जब आपको इतने ज़्यादा नए फीचर्स देखने को मिल रहे हैं तो डेफिनेटली हम उसी को ही बाय करेंगे। एंड मैं आप सब लोगों को रिकमेंड कर रहा हूँ कि इस वक्त पे iPhone 12 सीरीज़ को कृपया करके बाय मत करो अगर आप बाय करना चाहते हो, क्योंकि फिर जब iPhone 13 सीरीज़ आएगी एंड आप जब उसको देखोगे तो आप सोचोगे यार मैंने पैसे क्यों खर्च किए, मैं इसको खरीद लेता यार भैया। क्योंकि जो मैं आपको ब्रीफली बता दूं as a Apple tech YouTuber, क्योंकि मेरे को जो लीक्स काफ़ी ज़्यादा आती रहती है, जितने भी मेरे एप्पल टेक यूट्यूबर जो भाई है जो एप्पल का ज़्यादा काम करते हैं उन सभी लोगों को पता है कि iphone 13 कितना ज़्यादा ज़बरदस्त होने वाला है, ठीक है ना गाइस। तो उसी के साथ जब आप iphone 13 सीरीज देखोगे ना तो आपको कहोगे भैया ये वर्थ it चीज़ है, क्योंकि उसके अंदर आपको जो फीचर्स देखने को मिलेंगे वो आपको एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी मिलेंगे। ये नहीं होने वाला कि सेम फीचर्स थोप दिए जो iPhone 12 सीरीज के अंदर वही सेम फीचर्स आपको नहीं देखने को मिलेंगे, क्योंकि आपको iPhone 13 सीरीज के अंदर बैटरी बिगर देखने को मिलेगी, कैमरा बिगर देखने को मिलेगा, नॉच छोटा मिलेगा, डिस्प्ले क्वालिटी हाई देखने को मिलेगी, बहुत सारे और फीचर्स आपको देखने को मिलेंगे। तो इस वक्त अगर आप iPhone 12 सीरीज बाय करना चाहते हो कृपया करके बिल्कुल भी बाय मत करो। अब बात करते हैं उन लोगों की जिन लोगों को iPhone 12 mini या फिर iPhone 12 बाय करना है आफ्टर प्राइस ड्रॉप, क्योंकि आप सब लोगों को पता है अमेजोन, फ्लिपकार्ट इनके ऊपर आप सब लोगों को iPhone 12 एंड iPhone 12 mini के ऊपर काफ़ी ज़्यादा अच्छा जो प्राइस ड्रॉप है देखने को मिल जाता है। एंड उन सभी लोगों के लिए एक अच्छी डील है, क्योंकि जो लोग इतने पैसे खर्च रहे हैं वो चाहते हैं जैसे तैसे हम थोड़े से अपने पैसे भी बचा लें, क्योंकि इतना महंगा प्राइस हम पे कर रहे हैं किसी डिवाइस के लिए तो वो एक छोटी सी बात नहीं है। सत्तर अस्सी हज़ार पे कोई छोटा अमाउंट नहीं होता, बड़ा अमाउंट होता है। इतने प्राइस में आपको एक नया स्कूटर देखने को मिल जाता है, एक्टिवा जो ब्रांड न्यू है एंड मज़े से आप सब लोग चला सकते हो, वो तो अलग बात आ गई। अब वही हम बात करें तो इन लोगों का अब क्या करें हम सब लोग, तो मैं आप सब लोगों को बताता हूँ कि अभी बिल्कुल मत बाय करो, क्योंकि आपको जो वो प्राइस ड्रॉप है ना वो वाला आपको नहीं देखने को मिलेगा जब आपको iPhone 13 सीरीज देखने को मिलेगी। क्योंकि iPhone 13 सीरीज जब लॉन्च होगी तभी आप सब लोगों को iPhone 12 सीरीज के ऊपर बेस्ट जो प्राइस ड्रॉप है ना, मैं कह रहा हूँ बिगेस्ट प्राइस ड्रॉप, वो आप सभी लोगों को तब देखने को मिलेगा, क्योंकि iPhone 13 सीरीज लॉन्च होगी वहीं आपको iPhone 12 सीरीज के ऊपर बड़ा प्राइस ड्रॉप देखने को मिल जाता है। iPhone 12 mini price drop के बाद आप सब लोगों को 55,000 की अराउंड देखने को मिलेगी एंड iPhone 12 जो आपको देखने को मिलेगा वो आपको 62 63 के आसपास देखने को मिल सकती है। और वही हम बात करें iPhone 13 सीरीज की, तो 13 सीरीज के ऊपर आपको कोई डिस्काउंट नहीं देखने को मिलेगा क्योंकि वो ब्रांड न्यू है एंड जो पुराना प्रोडक्ट होने वाला है उसके ऊपर आपको काफ़ी ज़्यादा अच्छा डिस्काउंट देखने को मिलेगा। एंड ये जो चीज़ होने वाली है मेरे प्यारे भाइयों के लिए काफ़ी ज़्यादा बढ़िया रहने वाली है, क्योंकि मेरे से आप सब लोग बहुत ज़्यादा पूछते हैं iPhone 12 mini, iPhone 12 के ऊपर कब डिस्काउंट आएगा, कब डिस्काउंट आएगा, कब डिस्काउंट आएगा, कब डिस्काउंट आएगा। तो भैया कुछ महीनों के लिए वेट कीजिए, क्योंकि दो तीन या बात करें क्योंकि सितंबर में आप सब लोग पता है कि iPhone 13 सीरीज लॉन्च होने वाली है एंड तब आप सभी लोगों को iPhone 12 सीरीज के ऊपर जो डिस्काउंट मिलने वाला है ना वो आपको काफ़ी ज़्यादा कमाल का देखने को मिलेगा। सो, मैं आप सभी लोगों को अच्छे से बता रहा हूँ कि भैया अगर आप बाय करना चाहते हो iPhone 12 सीरीज़ तो अभी बिल्कुल भी बाय मत करो, क्योंकि आपके जो पैसे हैं वो फजूल में बात करें तो खर्च हो जाएंगे या फिर वेस्ट जाएंगे। क्योंकि अगर आप खर्चना चाहते हो ना तो एक लाख बीस हज़ार, एक लाख दस हज़ार, तो आप iPhone 13 सीरीज़ पे खर्च करो, क्योंकि वो ब्रांड न्यू होने वाला है एंड उसके अंदर आपको जो फीचर्स मिलेंगे ना वो आपको काफ़ी ज़्यादा ज़बरदस्त देखने को मिलेंगे। एंड आप एक तरीके से फ्लेक्स भी कर सकते हो, या बात करें हम शो भी कर सकते हो भैया मेरे पास लेटेस्ट वाला iPhone है, एक लाख बीस हज़ार वाला, एक लाख तीस हज़ार वाला है, तो वो उस वक्त पे करने पे और ज़्यादा बढ़िया लगेगा, क्योंकि आपके पास तब लेटेस्ट वाला iPhone होगा। क्योंकि इस iPhone को लॉन्च हुए तो सात महीने हो चुके हैं एंड इसका जो मार्केट के अंदर हाइप बना हुआ है बट उतना नहीं बना है जितना ये लॉन्च हुआ था। सो I hope दोस्तों आपको ये वीडियो हेल्पफुल लगी हो ना। अगर आपको हेल्पफुल लगी तो मेक श्योर टू वीडियो को लाइक कीजिए एंड अगर आप चैनल पर नए हो तो मेक श्योर टू चैनल को सब्सक्राइब कीजिए एंड बेल के नोटिफिकेशन को दबाइए जरूर ताकि आपको ऐसी लेटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले मिलता रहे। सो तब तक के लिए जय हिंद।